आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहसिन रज़ा और आप लोग देख रहे हैं 24/7 Teachers Online YouTube channel. दोस्तों, क्लास चल रही है हमारी Data Communication की और आज उस सीरीज़ का हमारा 18वां लेक्चर है। दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग बात करेंगे AM के हवाले से, FM के हवाले से और PM के हवाले से। आज की क्लास शुरू करने से पहले हम एक बार अगली स्लाइड पे चलते हैं और देखते हैं कि हमने अपनी पिछली क्लास के अंदर क्या पढ़ा था। दोस्तों, हमारी जो पिछली दो तीन क्लासेस गुजरी हैं वो Data Transmission के हवाले से, जिसके अंदर हम Conversion की बात कर रहे थे, हम कन्वर्ट कर रहे थे डिजिटल डेटा को इनटू द एनालॉग डेटा, और उसके लिए हमारे पास डिफरेंट मेथड्स अवेलेबल हैं, जिसमें एम्पलीट्यूड शिफ्ट की है, जिसमें फ्रीक्वेंसी शिफ्ट की है और फेज और फेज शिफ्ट की है और क्वाड्रेट Amplitude Modulation है। और ये तीनों जो है मैंने विद इन डिटेल आप लोगों को समझाया। दोस्तों, आज की क्लास में भी हम अपनी जो डिस्कशन है वो Conversion के ऊपर, Data Transmission के ऊपर जारी रखेंगे और आज की क्लास में हम देखेंगे कि हम कैसे एनालॉग सिग्नल को जो है कन्वर्ट करते हैं इनटू द एनालॉग सिग्नल। इसको हम Analog-to-Analog Conversion भी कहते हैं, क्योंकि हमारी जो पिछली दो तीन क्लासेस गुजरी हैं वो Digital to Analog Conversion के ऊपर थी और उसके अंदर हमने डिजिटल सिग्नल्स को जो है एनालॉग सिग्नल्स के अंदर कन्वर्ट करना सीखा through the four different method. अब ये जो हमारे Analog-to-Analog Conversion है, इसके अंदर हम लोग जो है तीन मेथड यूज करते हैं। इसमें एक Amplitude Modulation है, एक Frequency Modulation है और एक Phase Modulation. तीनों को विद इन डिटेल भी डिस्कस करेंगे और हम सबसे पहले चलते हैं और देखते हैं कि Analog-to-Analog Conversion जो है ये क्या है। Analog-to-Analog conversion is done through the following method. इसके लिए हमारे पास जो है वो तीन मेथड अवेलेबल हैं। ये पिक्चर में भी आपको नजर आ रहा है। इसके लिए जो पहला मेथड है वो है AM, जिसको हम कहते हैं Amplitude Modulation. दूसरा जो मेथड है इसको हम FM कहते हैं, Frequency Modulation. और तीसरा जो मेथड है जो कि आपको इधर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन में भी नजर आ रहा है और नीचे लिखा हुआ भी नजर आ रहा है, इसको हम PM यानी Phase Modulation कहते हैं। अब हम इनको बारी बारी देखेंगे कि इनके अंदर हम कैसे एनालॉग सिग्नल्स को जो है एनालॉग के अंदर कन्वर्ट करते हैं। तो सबसे पहले जो है वो है हमारे पास Amplitude Modulation. अब Amplitude Modulation के अंदर होता क्या है? Amplitude modulation is a modulation technique use in the electronic communication. इसको हम इलेक्ट्रॉनिक इसको हम इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के अंदर यूज करते हैं, most commonly for transmitting the message with the radio wave. इसके अंदर जो रेडियो वेव है इसके अंदर मैसेज आपका ट्रांसमिट होता है। In amplitude modulation the amplitude of the wave is varied in proportion to the to that of the message signal such as audio signal, और इसको फिर हम ऑडियो सिग्नल के अंदर जो है कन्वर्ट करते हैं। अब इसकी हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देखते हैं। यहाँ पे आपको स्क्रीन के ऊपर जो है एक चार्ट नजर आ रहा है जिसके अंदर आपका मैसेज सिग्नल है, फिर कैरियर सिग्नल है और फिर Amplitude Modulation सिग्नल है। अब यहाँ पे देखें कि आपका जो Amplitude Modulation है, बिल्कुल ये जो लास्ट वाली आपको थर्ड बॉटम के अंदर जो ग्राफ नजर आ रहा है, आप इसको देखें। पहले हमारे पास ये फर्स्ट वाली जो ग्राफ है मैसेज सिग्नल, ये हमें रिसीव हुए। अब ये Conversion के लिए Analog-to-Analog के लिए हमने AM का मेथड यूज किया, हमने AM का मेथड यूज किया। अब इसके अंदर देखें हमारी यहाँ पे आपको एक ग्रीन एरो नजर आ रहा है। अगर हम इसको हॉरिजॉन्टली हॉरिजॉन्टली जो है वो मेजर करते हैं तो इससे अगला जो सिग्नल है जिसके साथ ये एक ग्रीन एरो और है वो ज्यादा बड़ा है। तो ये हॉरिजॉन्टली जो हम सिग्नल को मेजर कर रहे हैं ये बेसिकली एम्पलीट्यूड देखा जा रहा है उस सिग्नल का। तो यहाँ पे देखें कि आपके जो सिग्नल हैं आपको फर्स्ट डायग्राम के अंदर ऊपर जो टॉप के ऊपर नजर आ रही है, इसके अंदर हमें ऐसे सिग्नल रिसीव हुए और फिर उनके जो Amplitude Modulation है उसके थ्रू जब गुजरे तो इसका जो एम्पलीट्यूड है सिग्नल्स का वो देखें कि वो चेंज हो रहा है, कहीं पर जो है वो एम्पलीट्यूड कम हो रहा है और कहीं पर जो है वो एम्पलीट्यूड आपका ज्यादा हो रहा है। ये बेसिकली AM टेक्निक है। अगर बात की जाए इसकी बैंडविड्थ की, तो बैंडविड्थ भी जो है हम इसकी कैलकुलेट कर सकते हैं। उसका जो फॉर्मूला है वो आपको यहाँ आ रहा है लेफ्ट साइड में कि बी ए एम यानी कि आपकी बैंडविड्थ Amplitude Modulation वो ट्वाइस ऑफ बैंडविड्थ है कि आपको जितनी फॉर एग्जांपल हमें 5 MB दी गई है तो अगर हम उसका ट्वाइस करेंगे 10 MB तो वो हमारी Amplitude Modulation की बैंडविड्थ बन जाएगी। इसके बाद दोस्तों बारी आती है हमारी सेकंड की। जो सेकंड टेक्निक है वो है Frequency Modulation. अब Frequency Modulation क्या है? Frequency modulation is an encoding of the information in a carrier wave by varying the instantaneous frequency of the wave. The technology is used in the telecommunication, radio broadcasting, signal uh, processing and computing. कि ये जो टेक्नोलॉजी यूज की जाती है ये रेडियो ब्रॉडकास्टिंग के अंदर, हमारी जो टेलीविजन की कम्युनिकेशन होती है उसके अंदर, टेलीकम्युनिकेशन के अंदर, सिग्नल प्रोसेसिंग के अंदर और कंप्यूटिंग के अंदर यूज की जाती है। अब इसको भी हम ग्राफिक तीन जो हैं वो डायग्राम्स नजर आ रही हैं, जिसमें पहली जो है वो मैसेज सिग्नल की है, हमें ये मिला।
उसके बाद कैरियर सिग्नल की है और उसके बाद आपकी ये Frequency Modulation टेक्निक लगी हुई है। अब Amplitude Modulation के अंदर और Frequency Modulation के अंदर फर्क क्या हुआ? अब यहां पे देखें कि हम पहले जो है मेजर कर रहे थे हॉरिजॉन्टली, अब जो है सॉरी वर्टिकली, हम पहले पिछली के अंदर एम्पलीट्यूड के अंदर भी मैंने हॉरिजॉन्टली बोला, हम वर्टिकली मेजर कर रहे थे, वहां पे भी मिस्टेक है तो वहां पे भी आपने ठीक करनी है। और यहाँ पे जो है हम मेजर करेंगे हॉरिजॉन्टली। तो यहाँ पे देखें कि एक सिग्नल जो है आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक है, ये ग्रीन एरो के जरिए भी इसको रिप्रेजेंट किया गया। और इसका आगे अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे जो एम्पलीट्यूड है फर्दर जहां पे ग्रीन एरो नजर आ, आपको आ रहा है ये वाला, इसका जो एम्पलीट्यूड है वो यहाँ से लेके यहाँ तक हॉरिजॉन्टली, पहले जो है हमने वर्टिकली, वो यहाँ से लेके यहाँ तक हॉरिजॉन्टली, पहले जो है हमने वर्टिकली देखा एम्पलीट्यूड के अंदर, और यहाँ पे हॉरिजॉन्टली देख रहे हैं तो वो ज्यादा है। तो यहाँ पे इस तरीके से आपकी ये जो Frequency Modulation है ये होती है। अब जो Frequency Modulation है इसकी भी बैंडविड्थ कैलकुलेट की जा सकती है। इसकी जो बैंडविड्थ कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है वो आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है कि bandwidth of frequency modulation is equal to two into one plus B और फिर मल्टीप्लाई बाय बी। ये बी से मुराद जो है वो बैंडविड्थ है, या आप इससे मुराद जो है बीटा भी ले सकते हैं। तो ये Frequency Modulation है। दोस्तों मैं आपको बताता चलूं कि मैंने जो है वो लेक्चर रिकॉर्ड करना जो है वो काफी अरसे से बंद कर दिए थे क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं होता था। और दूसरी बात ये थी कि बहुत सारे जो बच्चे हैं वो डाउनलोड करके लेक्चर्स को देखते थे, यूट्यूब पे नहीं देखते, तो उससे मुझे कोई बेनिफिट नहीं होता और मैं किसी से कोई फीस चार्ज नहीं करता और पूरी जो है वो लेक्चर रिकॉर्ड करता हूँ। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों को समझ भी आते होंगे। तो मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश यही है कि आप लोग जो है यूट्यूब के ऊपर ही लेक्चर्स को देखा करें बजाय इसके कि डाउनलोड करके, ताकि मुझे भी आ, कोई बेनिफिट आप लोगों के एंड से मिलता रहे फाइनेंशियली, ताकि मैं इसी तरह आप लोगों के लिए लेक्चर्स जो है वो रिकॉर्ड करता रहूं। इसके बाद दोस्तों हमारी जो आखिरी टेक्निक है वो है Phase Modulation. अब Phase Modulation क्या है? Phase modulation is another type of angle modulation in which the phase of the carrier wave is changed according to the amplitude magnitude of the message modulating signal. के एम्पलीट्यूड के हिसाब से वो आपका चेंज होता है। In phase modulation of an analog signal the phase change in the continuous back and forth movement. के आपका जो सिग्नल है वो बैक पे भी चेंज हुआ होता है और आगे फर्दर भी चेंज होता है। While in case of digital signal there is About change in the phase of the carrier signal, कि आपका जो डिजिटल, हमने जब Conversion की बात की थी तो उसमें हमने देखा था कि हमारा जो सिग्नल है वो एग्जिट कर जाता है। The phase modulation of the digital signal generally known as the phase shift key, ये भी हमने इसको हम फेज शिफ्ट की भी कहते हैं। अब इसकी हम ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन देख लेते हैं। यहाँ पे देखें, यही आपका वो मैसेज सिग्नल है, उसके बाद आपका कैरियर सिग्नल आ गया। अब यहाँ पे तीसरी जो डायग्राम है इसको समझने की जरूरत है। यहाँ पे देखें कि आपका जो सिग्नल है वो ऊपर बॉटम पे जा रहा, सॉरी टॉप पे जा रहा था और वो नीचे बॉटम में नहीं आया, बल्कि वहीं से जो है वो बैक चला गया। और इसी तरह ये आपका एम क्रिएट हो गया। और इसी तरह अगर हम आगे देखें, देखते हैं इसमें फोर्थ मूवमेंट आगे जाते हैं तो यहाँ पे देखें कि आपका सिग्नल जो है वो बॉटम के अंदर चल रहा है, कि आपका सिग्नल जो है वो बॉटम के अंदर चल रहा है और नीचे से इसने ऊपर जाना था, यहाँ नीचे से वो ऊपर नहीं गया बल्कि यहीं से वो वापस जो लाइन है ओ एक्सिस वाली यहीं से वो वापस आ गया। तो ये बेसिकली आपका Phase Modulation है। और आगे भी यह दिखाया गया और इसके पीछे भी जो है वो ये आपको दिखाया गया। अब इसकी भी हम बैंडविड्थ कैलकुलेट कर सकते हैं, उसका फॉर्मूला यहाँ पे नजर आ रहा है। बी PM आना था, यहाँ पे AM लिखा हुआ है Phase Modulation, और उसका फार्मूला भी वही है जैसे आपका पिछली स्लाइड के ऊपर आपका Phase Modulation के अंदर, सॉरी Frequency Modulation का जो फॉर्मूला था वही आपका जो है वो Phase Modulation का फार्मूला है कि two into one plus B और इंटू बी, तो ये आपका बन जाएगा Phase Modulation का फार्मूला। तो इस तरीके से हम इन तीनों तरीकों को यूज करके जो है वो एनालॉग सिग्नल्स को जो है वो एनालॉग के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की क्लास आता था, लेकिन उससे पहले एक चीज और बता दूं जो Phase Modulation के हवाले से बहुत अहम है। इसमें बी अगर आपका वन है तो वो आपका नैरो बैंड होगा, ये जो आपके बैंड्स आपको नजर आ रहे हैं, और अगर थ्री है तो वो आपका वाइड बैंड होगा। तो ये एक अहम बात थी। आज की क्लास हम यहीं पे खत्म करते हैं और एक बार क्विकली समराइज करते हैं कि आज की क्लास के अंदर हम लोगों ने Analog-to-Analog Conversion की बात की और इसमें Amplitude Modulation की बात की, Frequency Modulation और Phase Modulation को देखा। ना सिर्फ देखा बल्कि मैंने आपको इनकी ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी दिखाई और समझाया कि इसके अंदर क्या होता है। आज की क्लास यहीं पे हम खत्म करते हैं और आखिर में मैं यही कहूंगा कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो आपने LIKE कीजिए, अपने दोस्तों के साथ SHARE करें, COMMENT करके फीडबैक भी दिया करें और मेरा channel 24/7 Teachers Online SUBSCRIBE कीजिए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससे सीख सकें। दोस्तों मिलते हैं अगली Data Communication की क्लास में, उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज।